BASLP course के डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा। Bachelor of audiology and speech language pathology course को करने का क्या एलिजिबिलिटी है, कौन सा कॉलेज अच्छे है और वहाँ पे एडमिशन किस तरह होता है और इसका करियर कैसा होता है और इसका जॉब कितना मिलता है, इसका सारा डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अब्दुल सत्तार और आप देख रहे हैं Science Study media। इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें ताकि यूट्यूब की तरफ से हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फैलाए। Bachelor of audiology and speech language pathology ये मुख्य दो सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन है। पहला है Audiology, दूसरा है Speech Language Pathology।
Audiology में स्टूडेंट को उनके बारे में पढ़ाई जाती है जिनको सुनने में प्रॉब्लम है, उसका ट्रीटमेंट क्या होते हैं, उसमें कौन सा मशीन लगाया जाता है, उसके बारे में पढ़ाई जाती है। और Speech Language Pathology में जिन लोगों को बोलने का प्रॉब्लम्स है उनके बारे में पढ़ाई जाती है, वो चाहे बच्चा हो या तो बड़े लोग हो जो दूसरा किसी बीमारी की वजह से उनको बोलने में प्रॉब्लम आती है तो उनके बारे में पढ़ाई जाती है। फ्रेंड्स, आप Audiology को ईएनटी ना समझें। ईएनटी डॉक्टर वो होते हैं जो एमबीबीएस करने के बाद तीन साल का कोर्स होते हैं, उसको करने के बाद ईएनटी डॉक्टर बनते हैं। ईएनटी डॉक्टर जो कान का सर्जन होते हैं, ठीक है, लेकिन Audiology ये सर्जन नहीं होते, ये सिर्फ कान का बीमारी कितना बीमारियाँ है या तो ये बीमार जो कान का ये ये बंदा अगर कान में नहीं सुनते तो इसका प्रॉब्लम कितना बड़ा है, इसको डिफाइन करना और वहाँ पे मशीन लगाना, ये Audiology का काम होता है। लेकिन कान का सर्जन ईएनटी होते हैं, इसलिए Audiology और ईएनटी को आप सेम मत समझे। लेकिन ईएनटी डॉक्टर के साथ साथ ही ये Audiology एक ही डिपार्टमेंट में काम करती है।
इसका ड्यूरेशन है चार साल, तीन साल आपका कोर्स है और एक साल इंटर्नशिप है। और इस कोर्स क्लास ट्वेल्व के बाद Biology के स्टूडेंट भी इस कोर्स को कर सकते हैं, मैथ्स के स्टूडेंट भी कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर कॉलेजेस में Biology वालों को ही एडमिशन मिलते हैं। और इस कोर्स का कौन-कौन सा कॉलेज अच्छे हैं, वहाँ पे किस तरह एडमिशन मिलते हैं, इसके बारे में मेरा एक वीडियो में डिटेल्स मैंने ये सारे बातें बताई, जैसे कॉलेजेस है अली जंग नेशनल इंस्टीट्यूट, उसी तरह उस्मानिया यूनिवर्सिटी, इन इन सारे कॉलेजेस के बारे में मैंने एक अलग वीडियो बनाई, आप उस वीडियो को देख सकते। इस वीडियो के आखिरी में आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को ज़रूर चेक करें, वहाँ पे आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। अब मैं आपको बताऊंगा इस कोर्स को करने के बाद आपको क्या-क्या जॉब मिल सकते हैं, कहाँ पे आपको जॉब मिलने का ज़्यादा चांसेस है। आप Audiologist के तौर पर काम कर सकते हैं, इसी तरह आप Speech Language Pathologist भी बन जाएंगे, Rehabilitation specialist बन जाएंगे, Hearing aids marketer, hearing aids specialist, instructor teacher at special schools, बच्चा के जो स्कूल है जो इस फील्ड से जुड़े हुए हैं, आप वहाँ पे टीचर के तौर पर काम कर सकते हैं।
उसी तरह आपको Government या तो Private Hospital में आपको नौकरी मिल सकते हैं। Neurology डिपार्टमेंट में, पीडियाट्रिक्स डिपार्टमेंट में, ई एन टी डिपार्टमेंट में आपको वहाँ पे जॉब मिल जाएगा। कुछ एन जी ओज है जो आपको स्पेशलिस्ट के तौर पर जॉब देते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर आपको कोई भी जॉब नहीं मिले, इसका एडवांटेज ये है कि अगर आपको कोई भी जॉब नहीं मिले तो आप अपना प्राइवेट सेटअप खोल सकते हैं। इसका दूसरा एडवांटेज यह है कि जॉब तो इजी मिलते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, सैलरी भी अच्छा मिलते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि कुछ लोग इस कोर्स को क्यों पसंद नहीं करते हैं। फ्रेंड्स, उससे पहले इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बता दूं कि अगर आपको सच में पसंद है बच्चों का ट्रीटमेंट करना या तो जो, जो लोग बोल नहीं पाते उनको किस तरह बोलवाना, ये आपको अगर पसंद है तो आप इस कोर्स को ज़रूर करें, क्योंकि ये एक अच्छा कोर्स है, ठीक है। मैं यहाँ पे सिर्फ कुछ लोगों का जो ओपिनियन है वो मैं बताता हूँ। लोग इस कोर्स को कुछ लोग पसंद नहीं करते हैं क्योंकि इस कोर्स को करने के बाद आप अपना नाम के सामने डॉक्टर नहीं लगा सकते और उसी तरह आप प्रेस्क्रिप्शन में भी नहीं कर सकते, क्योंकि आप तो एक एम बी बी एस या तो बी एम एस नहीं बनते हैं कि आप प्रेस्क्रिप्शन, इसीलिए आप प्रेस्क्रिप्शन नहीं कर सकते। उसी तरह अगर आप अपना प्राइवेट सेटअप खोलना चाहते हैं तो आपको एक अच्छा प्लेस चाहिए होगा और जब आप पहला शुरू करेंगे लोग तो आपके पास पहले नहीं जाएंगे, इसीलिए आपको कुछ डॉक्टर का मदद चाहिए होगी। आपको डॉक्टर को बोलना पड़ेगा कि आप हमारे यहाँ पेशेंट को भेजिए। उम्मीद करता हूँ इस शॉर्ट वीडियो में आपको बहुत सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट कर सकते हैं। इस कोर्स को आप क्यों पसंद नहीं करते या तो आप क्यों पसंद करते हैं उसके बारे में कमेंट ज़रूर करें। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन आइकन क्लिक कीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए सबसे पहले।